Class 6 Lesson 8 Gulliver in Lilliput. आज की वीडियो में हम लोग इस लेसन के संपूर्ण exercise को क्वेश्चन आंसर सहित लिखेंगे, समझेंगे और कॉपी पर नोट करेंगे। पिछली वीडियो में हम लोगों ने इस लेसन के वर्ड मीनिंग को, जो कठिन शब्द हैं लेसन में, तो कुछ ही कठिन शब्द दिए गए हैं, लेकिन हमने और ज़्यादा उसको लिखवाया था और इसके हिंदी में अनुवाद को बहुत ही सरल तरीके से समझाया था, जिसको आप एक बार देखेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। अगर आप नहीं देखें तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, प्लीज़ ज़रूर चेक करें। अब आइए क्वेश्चन आंसर समझते हैं और कॉपी पे नोट भी करेंगे।
Comprehension questions. First, answer the following questions. नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आइए देखते हैं। Two, question A, what was the name of the sailor? नाविक का क्या नाम था? Answer, the name of the sailor was GULLIVER. नाविक का नाम GULLIVER था। Question B, name the island GULLIVER reached after the storm. उस द्वीप का नाम बताइए जहां GULLIVER आंधी आने के बाद पहुंचा। B, answer B, name the island was Lilliput. उस आइलैंड का नाम LILLIPUT था। Where GULLIVER reached after the storm, जहां GULLIVER आंधी आने के बाद पहुंचा था। Question C, what were the people of Lilliput like? LILLIPUT के लोग क्या थे? C, the people of Lilliput were very tiny. LILLIPUT के लोग बहुत छोटे थे। काइंड एंड हेल्पफुल नेचर, दयालु और मददगार, हेल्पफुल या सहयोगी प्रकृति के थे। What did GULLIVER eat for lunch? GULLIVER ने लंच में क्या खाया? लंच के लिए क्या खाया? GULLIVER ate 1000 loaves of bread. GULLIVER ने 1000 रोटियों को, 100 कैलीफ्लावर्स, 100 फूल गोभियों को, एंड 100 सीप इन लंच, और 100 भेड़ों को लंच में खाया। Question E, according to you, आपके अनुसार, what was the funniest thing about the people of Lilliput? LILLIPUT के लोगों में सबसे मजाकिया चीज़ क्या था? आंसर, आंसर है the funniest thing about the people of Lilliput was that, LILLIPUT के लोगों में सबसे मजाकिया चीज़ था कि they were so tiny that GULLIVER had to use only one finger to shake hand with the king. कि वे इतने छोटे थे कि GULLIVER को राजा के साथ हाथ मिलाने के लिए केवल एक उंगली का प्रयोग करना पड़ा।
Correct the following sentences and rewrite them. नीचे दिए गए सेंटेंसेज को, वाक्यों को सही करना है और उन्हें सही करके पुनः लिखना है। टू ए इनकरेक्ट, इनकरेक्ट को करेक्ट बनाना है। GULLIVER was a pilot. GULLIVER एक पायलट था? नहीं। करेक्ट, इसका करेक्ट है GULLIVER was a sailor. GULLIVER एक नाविक था। B GULLIVER tied the tiny people. GULLIVER ने छोटे-छोटे लोगों को बांध दिया था? नहीं। करेक्ट है the tiny people tied GULLIVER. छोटे-छोटे लोग GULLIVER को बांधे थे। Incorrect. C the tiny people were not helpful. छोटे-छोटे लोग जो थे वो हेल्पफुल नेचर के नहीं थे, हेल्पफुल नहीं थे, सहयोगी नहीं थे। करेक्ट, करेक्ट है इसका the tiny people were helpful. छोटे-छोटे जो लोग थे वो सहयोगी नेचर के थे, सहयोगी थे। D the king made a boat for GULLIVER. राजा ने GULLIVER के लिए नाव बनाया? नहीं। करेक्ट है इसका the tiny people made a boat for GULLIVER. छोटे लोगों ने GULLIVER के लिए नाव बनाया। Words, word power. First, words having the same pronunciation but different meaning are called homophones. Words having the same pronunciation, वे शब्द जिनका उच्चारण समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्नता होती है वो होमोफोन्स कहलाते हैं, मतलब समोच्चारित शब्द कहलाते हैं। Use the following homophones in sentence of your own to bring out the difference in meaning. मतलब यहाँ पर जो ये वर्ड्स दिए गए हैं इनका जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम है बट इनका जो मीनिंग है, अर्थ है वो अलग-अलग है। इनका वाक्य प्रयोग करना है, मतलब ऐसा सेंटेंस बनाना है जिसमें ये वर्ड्स आएँ और अच्छे से क्लियर हो। आइए देखते हैं वाक्य में होमोफोन्स का प्रयोग करें। पहला eight, E I G H T, eight means आठ। इसका वाक्य प्रयोग है आई हैव एट पेन्स, मेरे पास आठ कलमें हैं। Ate, A T E ate, ate means खाया। He ate a thousand loaves of bread, वह एक हजार रोटियों को खाया। Two, T A I L, tail means होता है पूंछ। T A L E, tale means कहानी। वाक्य प्रयोग देखते हैं। T A I L, tail means पूंछ। The dog has a tail, कुत्ते के पास एक पूंछ है। Tale, this is a tale of a king, यह एक राजा की कहानी है। Know, K N O W, know means जानना। एन ओ, नो मीन्स नहीं। I know the name of my state, मैं अपने राज्य का नाम जानता हूँ।
नहीं। N O. There was no one to help her. उसकी सहायता करने के लिए कोई नहीं था। Whole, W H O L E, whole means संपूर्ण। H O L E, hole means छिद्र। The dog used to stay inside the house the whole day long. कुत्ता घर में पूरे दिन रहा करता था। H O L E, hole means छिद्र। इसका वाक्य प्रयोग देख लेते हैं। There is a small hole in my bag. मेरे बैग में एक छोटा सा छिद्र है। Five, write, W R I T E, write means लिखना। R I G H T, right, right means सही या ठीक। वाक्य प्रयोग देख लेते हैं। You write a letter, तुम एक पत्र लिखते हो। R I G H T, right means सही। It is a right decision, यह एक सही निर्णय है। Six, S double E, see means देखना। He can see, वह देख सकता है। Sea, S E A, sea means समुद्र। The view of sea is very attractive, समुद्र का दृश्य बहुत ही आकर्षक है। Language practice. First, frame questions for the given statements using what, when, why and where. क्या, कब, क्यों और कहाँ, इन सब शब्दों का उपयोग करके प्रश्नवाचक वाक्य बनाना है। One is done for you, एक आपके लिए करके बताया गया है। जैसे first, Akshay plays hockey in the evening. Akshay शाम को हॉकी खेलता है। इसका प्रश्नवाचक शब्द बनाया गया है कि when does Akshay play hockey, Akshay hockey कब खेलता है। व्हेन का यूज करके बनाया गया है। इस तरह से ये जो नीचे दिया गया है इन सब का भी प्रश्नवाचक वाक्य बनाना है। आइए देखते हैं। B, Shalu's box is in her bag. Shalu का बॉक्स उसके बैग में है। इसको वेयर लगाकर क्वेश्चन बनेगा। शालू का बॉक्स कहाँ है, इसका ट्रांसलेशन हुआ वेयर is शालूज बॉक्स। यहाँ पर वेयर लगा करके इंट्रोगेटिव सेंटेंस बना है। C, Varun likes to play football. Varun football खेलना पसंद करता है। वरुण क्या खेलना पसंद करता है? What. What लगाकर यहाँ पर सेंटेंस इंट्रोगेटिव सेंटेंस में बनेगा। What does Varun like to play, Varun क्या खेलना पसंद करता है। D, Aashi went to the market to buy vegetable. Aashi सब्जियों को खरीदने के लिए मार्केट गई। आशी मार्केट क्यों गई? वाई का यूज करके यहाँ पर इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनेगा। Why did Aashi go to the market.
E, Rita will be at her uncle's house. Rita अपने चाचा के घर पर जाएगी। यहाँ पर वेयर लगाकर इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनेगा। 2, रीड द पैसेज, नीचे दिए गए पैसेज को पढ़ना है। And answer the following question, और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आइए पैसेज पढ़ लेते हैं। There was a parrot named Mithu. एक तोता था जिसका नाम मिट्ठू था। Mithu loved to eat green chillies. Mithu हरे मिर्चों को खाना पसंद करता था। It loved to fly, वह उड़ना पसंद करता था। It had beautiful green feather and a red beak. उसके पास हरे पंखे और एक लाल चोंच थी। अब आइए क्वेश्चन को देखते हैं। Question 1, what was the name of the parrot? तोते का क्या नाम था? तो इसका आंसर है the name of the parrot was Mithu. Question 2, what did it love to eat? वह क्या खाना पसंद करता था? इसका आंसर है it loved to eat green chilli. वह हरे मिर्चों को खाना पसंद करता था। Question 3, what was the colour of its beak? उसके चोंच का रंग क्या था? इसका आंसर है the colour of its beak was red. उसके चोंच का रंग लाल था। एक्टिविटी, गतिविधि, गतिविधि करना है यहाँ पर। Making a cup of tea, एक कप चाय बनाना, मतलब एक कप चाय कैसे बनाया जाता है, क्या क्या उसमें डाला जाता है, यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। Complete the composition with the help of the words given in the box, मतलब नीचे जो बॉक्स दिया गया है इसकी हेल्प से ये जो पूरा है इसको कंप्लीट करना है, जो कि मैं कर चुकी हूँ, आप लोग देख सकते हैं। आइए इसको पढ़ते हैं। Pure water in a kettle, पहले में वाटर भरा जाएगा, मतलब केतली में पानी को डालें। Place the kettle on the stove, और स्टोव पर रखें, स्टोव यहाँ पे। व्हेन द वाटर बॉयल्स, यहाँ पे बॉयल्स भरा जाएगा। जब पानी गर्म हो जाए, ऐड टी लीव्स, तब उसमें चाय पत्ती डालें। नाउ ऐड मिल्क, इसमें मिल्क भरा जाएगा। इसके बाद इसमें दूध डाला जाता है। एंड लेट इट बॉयल, और इसे बॉयल होने दें। ऐड शुगर, उसके बाद शुगर डालें, यहाँ पर शुगर भरा जाएगा। And boil for few more minutes, और इसे कुछ मिनटों के लिए बॉयल होने दें। नाउ टी, नाउ द टी, यहाँ पर टी भरा जाएगा। इज रेडी टू सर्व, अब यह चाय परोसने के लिए तैयार है। टेक ए स्ट्रेनर, एक स्ट्रेनर लें। And pour the tea into the cup, और चाय को कप में डालें। Now enjoy the sip, और, और सिप का चुस्कियों का आनंद लें। यहाँ पे सिप भरा जाएगा। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है।
वीडियो हेल्पफुल लगी है तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको अन्य चैप्टर्स के भी word meaning, question answer, Hindi में अर्थ एवं अनुवाद को बहुत सरल ही तरीके से समझाया जाएगा और लिखाया भी जाएगा। संपूर्ण चैप्टर को यहाँ पर कंप्लीट कराया जाएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप टीचर हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने व्हाट्सएप एजुकेशनल ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। अगर आप अभिभावक हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने बच्चों तक जरूर पहुँचाइए। आपसे विनम्र निवेदन है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।